जम्मू कश्मीर के पूँच जीले में नियंतन रेखा के किनारे पाकिस्तान की ओर से भारी गोला बारी में बुद्वार को एक 65 वर्षिय महिला की मोथ हो गई और एक अन्ये गंफिर रुप से घायल हो गई एक पूलिस अधिकारी ने कहा कि बाला कोट और मेंडर सेक्टरों में सीमा पार से गोला बारी लगबग दो बजे शुरू हुई जिसमें भारतिय सेना द्वारा जोरदार जवाबी कारेवाही की गई उन्होंने कहा कि गाव लाजोंत में पाकिस्तानी गोला बारी में दो महिलाए रेशम भी और हकाम भी गंफिर रूप से घायल हो गई है और उन्हें अस्पताल पहुचाया गया है हालाकि रेशम भी ने बात में अपनी चोटों के कारण दम तोर दिया जबकि हाकम भी को विशेश उपचार के लिए जम्मू अस्पताल रेफर कर दिया गया था एक रक्षा प्रवक्ता ने कहा कि पाकिस्तान ने छोटे हतियारों से गोले बारी करके और अपरहान दो बजे मोटरारों के साथ गेहन गोला बारी करके अकारण संघर्ष वीराम का उलंगन शुरू कर दिया दोनों और सी सीमा पार से गोलाबारी 45 मिन्ट तक जारी रही पाकिस्तान की जवाबी कारेवाही में हता हत हुए लोगों को ततकाल पता नहीं चला जमू कश्मीर के पूठ से समचार एक्सप्रेस की रिपोर्ट करें लिए बैल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाल मां चुझे ओर और सब्सक्ताइब करें लिए करें लिए drama, के रिर सकतानhyd स्वia् अर्ग ऑाकिस्दान झाल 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 झाल